जब court में सबूत देने पड़ते हैं तो कई बार आपने वकीलों के मुंह से शब्द सुने होंगे, जी हाँ, Primary evidence, Secondary evidence. साक्ष्य अधिनियम की मैं बात कर रहा हूँ आपसे, इंडियन evidence एक्ट 1872 की बात कर रहा हूँ, जहाँ पर Primary और Secondary evidence के बारे में बात होती है। अगर आप क्लाइंट हैं तो कई बार ये बाउंस कर जाता होगा आपको। आसान शब्दों में अगर हम समझने की कोशिश करें कि Primary और Secondary evidence क्या होता है तो उसकी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। आपने शुरुआत अशोक पांडे के साथ में की है, आप सभी का स्वागत है। नए हैं सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, जिससे इस चैनल के माध्यम से आपको कानून की जो जानकारी है, इन्फॉर्मेशन है, वो मिलती रहे। चलिए बात करते हैं Secondary और जो Primary evidence होते हैं उसके बारे में। Primary evidence वो सारे ही डॉक्यूमेंट्स होते हैं जो कि ओरिजिनल फॉर्म में है। जैसे मान लीजिए आपकी जो मार्कशीट हो गई, टेंथ क्लास की मार्कशीट, चाहे senior secondary education board CBSE आपको जो देता है या कहीं से भी आपको मिली है, उसे आप कंसीडर कर सकेंगे। ओरिजिनल जो भी डॉक्यूमेंट है, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, उसे आप Primary evidence माने। अब जो Secondary evidence है फिर वो क्या होगा, उसी की जो जेरोक्स कॉपी है, उसी की जो फोटो कॉपी है, उसे आप Secondary evidence मान सकते हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात, अगर मान लीजिए ये, ये जो मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, मेरे मोबाइल फ़ोन पर इस वीडियो की जो पहली रिकॉर्डिंग हुई है, ओरिजिनल रिकॉर्डिंग हुई है, आप उसे Primary evidence समझ लीजिए। अगर मैं फ़ोन के सहित court में ही सबमिट कर दूँ, लेकिन अगर इसकी एक कॉपी बना करके मैं पेन ड्राइव में या इसकी कॉपी एक सीडी में बना करके ले लेता हूं और फिर उस सीडी को मैं सबमिट करता हूं court के सामने, तो Secondary evidence माना जाएगा। Secondary evidence जो भी होंगे साक्ष्य अधिनियम के अंतर्गत, वो court का एक डिस्क्रिशनरी पावर होता है कि court उसे कंसीडर करना चाहे, एडमिसिबल यानी उसे लागू करना चाहे, उसे रिकॉर्ड में लेना चाहे या नहीं। कुछ चीज़ें ऐसी होती है जिसे वो मना कर देती है और कई जगह वो कहती है नहीं, आपको Primary evidence ही देने पड़ेंगे। जैसे शादी, जब शादी हुई तो शादी के जो फोटोग्राफ्स ओरिजिनल फॉर्म में होते हैं, court कहती है कि आप अपना मैरिज सर्टिफिकेट प्रोड्यूस करो, जो आपको कॉरपोरेशन से ओरिजिनल मैरिज सर्टिफिकेट मिला है या मैरिज रजिस्ट्रार ऑफिस से ओरिजिनल सर्टिफिकेट मिला वही दो, उसके अलावा आप दूसरा दोगे तो नहीं चलेगा। आप उसकी फोटोकॉपी या जेरोक्स कॉपी भी तो सबमिट कर सकते हैं ना, लेकिन चांसेस ये हैं कि आप उसमें खिलवाड़ कर सकते हैं। कैसे? Ashok Pandey and Monika Pandey, suppose it husband wife का नाम था, आपने उसमें एक पट्टी अलग कर दी फोटोकॉपी करवाते टाइम, और अशोक पांडे की जगह आपने प्रणय पांडे कर दिया, आपने अभिषेक पांडे कर दिया, आपने राकेश पांडे कर दिया, तो खेल गड़बड़ हो गया ना। शादी तो हो गई, जो डॉक्यूमेंट है वो Secondary डॉक्यूमेंट जो है वो बदल गया। तो इसी वजह से court कोशिश करती है कि अगर Primary evidence करने लायक स्टेज है तो Primary evidence ही आए। तो एग्जामिनेशन, क्रॉस एग्जामिनेशन के लिए अगर कई बार इस प्रकार के डॉक्यूमेंट अगर आपको सबमिट करने की बारी आती है, court में जब सबूत देने की बारी आती है, तो ये बात काफ़ी ज़्यादा ध्यान में रखने वाली होती है।
अब ज़रा समझते हैं Primary, आप कभी लोन लेते हैं कंपनी से तो समझते हैं फॉर एग्जांपल ये Primary evidence क्या है। लोन का जो अग्रीमेंट ओरिजिनली आप कंपनी के साइन, अ, साथ में साइन करते हैं, बैंक के साथ में करते हैं, N B F C non banking financial corporation companies के साथ में जो साइन करते हैं, उस लोन अग्रीमेंट को आप ये समझ सकते हैं कि वो ओरिजिनल यानी Primary evidence है। जो बोरोवर है जब वो साइन कर रहा है सारे पेज, तो वो हर एक पेज उस evidence का एक पार्ट होंगे, Primary evidence का एक पार्ट होंगे। लेकिन जब उसी की एक जेरोक्स कॉपी या फोटो कॉपी या एक, अ, सॉफ्ट कॉपी तैयार कर ली जाए तो उसे आप कहेंगे कि that is a secondary evidence. वो court एडमिट, एडमिट करेगी रिकॉर्ड में, नहीं करेगी, वो उसका खुद का डिस्क्रिशनरी पावर है, अमूमन कर लेती है, लेकिन फिर भी। अब आपको ये बात भी समझना पड़ेगा कि जब दो लोगों के बीच में कोई कॉन्ट्रैक्ट होता है, कोई अग्रीमेंट होता है, तो अग्रीमेंट की ओरिजिनल जो कॉपी है, कई बार आप नोटराइज डॉक्यूमेंट जो बनाते हैं वो आप समझ लीजिए कि वो आपका Primary evidence है, लेकिन उसी की जो जेरोक्स कॉपी है, फोटो कॉपी है या स्कैन की गई कॉपी है, वो secondary evidence में आ जाएगी। तो ऐसे बहुत सारे जो डॉक्यूमेंट्स हैं, अगर मान लीजिए कि एक सेवरल बंच ऑफ डॉक्यूमेंट का बंडल है, तो अगर वो ओरिजिनल फॉर्म में है, ओरिजिनल फॉर्मेट में है, तो वो Primary evidence होगा। लेकिन उसी की एक कॉपी आपने जेरोक्स कॉपी निकाली और फिर अगर आप court में प्रोड्यूस करने की कोशिश करेंगे तो that is to be considered as secondary evidence. तो ये दोनों के बीच में एक डिफरेंस हो जाता है। आप कोशिश करें कि अगर Primary evidence court में सबमिट कर सके, नहीं तो उसकी भी काफ़ी सारी सर्कमस्टांसेस होती है कि किन secondary evidences को court कंक्लूड करेगी और किसे नहीं, तो सर्कमस्टांस और कंडीशन के ऊपर डिपेंड करता है। अगले वीडियो में हम इसके बारे में बात करेंगे कौन से ऐसे Primary और secondary evidence है और क्या कंडीशंस होती हैं, प्रोसीजरल कंडीशन जो court एक्सेप्ट करती है for the purpose of primary and secondary evidence. तो इसमें हमने केवल ये समझने की कोशिश की Primary और secondary evidences क्या होते हैं, आसान शब्दों में बताने का मैंने आपको किया प्रयास। इसके अलावा भी जो इलेक्ट्रॉनिक एविडेंसेस होते हैं, इलेक्ट्रॉनिक एविडेंसेस को कब court लागू करती है, किस तरीके से वो court में दिया जाता है, यानी जो आपके पास में मोबाइल फ़ोन में रिकॉर्डिंग है, आपके पास में फोटोग्राफ है, आपके पास में जो को-, कॉल रिकॉर्डिंग आप करके court में प्रोड्यूस करने, चाहे पैसे के लेन देन की बात हो या किसी के साथ लड़ाई झगड़े की बात हो या कहीं पे कोई क्रिमिनल एक्टिविटी रिकॉर्ड हुई या कोई सिविल एक्टिविटी रिकॉर्ड हुई, तो उसके सबूत जो आप court में प्रस्तुत करते हैं इन इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म, तो वो कब एडमिसिबल है, उसकी क्या कंडीशन है। इसके पहले एक जो वीडियो मैंने बताया था वो आप ज़रूर देखिएगा, वो आपके काफ़ी काम आएगा, क्योंकि अमूमन आज के समय में बहुत ज़्यादा ऐसे कंडीशंस होती हैं जहां पर आप सारी चीज़ों को अपने मोबाइल फ़ोन में रिकॉर्ड करते हैं, तो उसे court के सामने आप कैसे देंगे, ये काफ़ी एक महत्वपूर्ण प्रश्न उठता है। आपको कोई और प्रश्न Primary secondary evidence से संबंधित पूछने कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर मेंशन कर सकते हैं। और इसके साथ ही साथ आप अगर मुझसे बात करना चाहते हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल लिंक है जहां से आप डायरेक्टली अपॉइंटमेंट बुक करके भी मुझे कर सकेंगे बात। आपने शुरुआत अशोक पांडे के साथ में की थी, मिलेंगे अगले वीडियो में। आसान शब्दों में, आसान भाषा में कानून आप तक पहुंचाने का रहता मेरा प्रयास, और आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित रहें इसी कामना के साथ मिलेंगे हम अगले वीडियो में।